वहीं कुम्हारी थाना अंतर्ग देख दमपत्ती के गुम्होने की शिकायत परिजिनों ने कुम्हारी थाने में कराई है मामले की जानकारी देते हुए एसपी विश्वास चंद्राकर ने बताया कि दमपत्ती शुक्रवार को रायपूर जाने दुपहिया वाहन से निकले थे तब से उनका मोबाई बंद बता रहा है एस्पी ने बताया कि जमीन का कारोबार करने वाले दमपत्ती पूर्व मेर रायपूर में निवास करते थे तथा वर्तमान में वे कवल्ल धाम के पास रहते हैं खुम्हरी के कवल पारक में पती पत्नी अपने बच्चों साथ निवास करते थे पती का नाम है म कावंदास कशश्यप और पत्नी का नाम है तन्नू कश्यप उनके बच्चों थाने में रिपोर्ट करने आया थे कि शुक्रवार ये लोग निकले हैं तीन बजे करीब राइपूर जाने के लिए एक्टिवा गाड़ी से निकले हैं और उसके बाद इनका मोबाईल बंद हो गया है कल इनकी बच्चे थाने में रिपोर्ट करने आए जिसे पर गमिन्सान कायम किया गये और पतसाजी जा रही है अभी तक कि जानकारी का अनस्वार ऐसा एसे जानकारी मिली है कि मुकावन दास कर्ष्चप की का जमीन का बेवशा है और उसके जमीन के बेवशा में बहुत सारे परिशानिया थी जिसके कारणा हो सकता है किसी विवात के लिए वो मॉबाइल बंद कर दिया हो ऐसे संभावना विवाकत है मुल्द है ये मटपुरेना गाइपुर के निवासी हैं वहां से यहां आके किराय में रह रहे थे